हेलो फ्रेंथ्स, वेलकम टो दिपिकाज ग्रेंच इली आज हम बना रहे हैं वाइट सॉस पास्ता, और प्लीज आप मुझे कामेंट बॉक्स में बताए कि आपको निक्स रेशिपी किस चीज की रहे हैं तिले में पानी रखा है बॉल करने के लिए और एक बॉल भरक्टे में पास्ता ले रहे हूं पास्ता आपकोगी ले सकते हैं मैं एक बॉल भरक्री सब्सक्राइब अपर causa अराउंड चार्सो ग्राम की असपास है कि अब इसे हम बॉल भॉने देंगे हमारा पास्ता हो बल रहा है तब तक हम वाइट चौंस बना देंगे मैंने इसमें डालाई पान लिया है बटर बटर के साथ थोड़ा सा ओई ज़रू डादिए ने तो बटर जल जाएगा बलालेंगे नसल मैंने पांट से साथ क्लोप लिया है उसको क्रश कर लिया है जो लसन नहीं खाता है वो अवाइट कर सकता है इसको हलिका हमें गोल्डन ब्राउनी होना है बस का थोड़ा सा हमें इसको सौते करना है जिससे इसका कच्चा बन चला जाएए इसी के साथ कानूगी मैं प्याज एक से दो प्याज ली हुए है दो प्याज है मैंने छॉप करी हुए मैंने क्याप्सिकम दी है इसको भी हम साथ में सौते कर देंगे स्वीट कोन है फ्रोजन वारे स्वीट कोन है आधी के टोरी वह भी सौते गे शिर्ला मिच हल्की सी सॉफ्ट हो जाए बस हल्का क्रंचीनिस रहने देने उसे टेस्ट अच्छा आता है इसमें आप येलो बेल पेकर्स ब्रोकली सब कुछ जा सकते हैं जो सबजी आपको पसंदो आप वो डाल सकते हैं अब इसमें में डालूंगी तू टेवस्पून अव मेंदा इसको भी हम हलके से सौते कर लेंगे बहुत से वाइट सों सालक से बनाते हैं मैं साथ में ही बना रही हूं तो ये इजी है बहुत जदी से बन जाएगा एक मिनिट तख हम इसे सौते करेंगे अब में इसमें डालूंगी दूड एक कप के राउंड में इसमें डूड डालूंगी और बॉइल आने तक काल्ली मिल्च आधी चमच काल्ली मिल्च हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और इक्स्टर देंगे नमक टेस्ट के कॉड़िंग अब इसे बॉइल आने तक हमसे पकने देंगे यह देखे एक बॉइल आ गया और हमारी सौस काफी काड़ी हो गए इस स्टेज पर हम इसमें डादेंगे पास्ता जो हमने पास्ता बॉइल कर लिया था अमेसमे लालोंगी एक चमच 1 तिबस्पून अम्मूल क्रीम तो तिबस्पून अम्मूल क्रीम अम्मूल क्रीम डालोंगी थोड़ी सी प्रॉसिस्टीज बस अभी रेडी तो सूँ जालोंगी थोड़ी सी बेजल मेर पस ड्राय बेजल है अगर आपके पस फ्रेश बेजल हो तो आप फ्रेश भी डाल सकते हैं फ्रेश से बहुत अच्छा सुआ दाता है रालोंगी थो ररालोंगी तो थी थो रालोंगी वालोंगी थूंडैनी टाता है ? झाल झाल